नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत श्यामल और आप देख रहे हैं Worker Voice.in. दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए आज मैं ESI के बारे में एक लेटेस्ट अपडेट लेकर के आया हूं, जिसके तहत अगर आप ESI Card होल्डर हैं, यानी कि ESI का आपको कार्ड मिला हुआ है, आप रजिस्टर्ड हैं अपने कंपनी के द्वारा ESI विभाग में, तो अब क्या है, केवल ESI का औषधालय या फिर चिकित्सा केंद्र नहीं, बल्कि आप प्राइवेट अस्पताल में भी इलाज करा सकते हैं, जो कि ESI के तरफ से नामित किया हुआ है, यानी कि नॉमिनेट किया हुआ है। आज इसी के बारे में बताएंगे, उसके लिए क्या टर्म एंड कंडीशन है। हालांकि इससे पहले भी कुछ इमरजेंसी कंडीशन में आप जाकर के प्राइवेट अस्पताल में इलाज करा सकते थे, जिसका बाद में ESI की तरफ से आपको पे कर दिया जाता था जितना भी बिल आदि होता था। लेकिन अभी क्या है, अभी सभी लोग करा सकते हैं, लेकिन उसके लिए कुछ शर्त है। आज मैं इसी के बारे में बताने जा रहा हूं। इसके लिए आपसे अनुरोध है इस वीडियो पे आप अंत तक बने रहें और इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर क्लिक करें, ताकि हम इस चैनल पे आप वर्कर से संबंधित जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो आइए दोस्तों, हम इसको स्टेप बाय स्टेप करके जानते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें। कर्मचारी बीमा अधिनियम 1948 यानी कि ESI अधिनियम जिसको कहते हैं, के तहत सरकारी व प्राइवेट कर्मचारियों के लिए स्वास्थ्य बीमा योजना है। जिस संस्थान में 10 या 20 या उससे अधिक कर्मचारी कार्यरत हैं या फिर उनकी जो सैलरी है कम से कम इक्कीस हज़ार रुपये तक है या उससे कम है, तो वैसे लोग इस एक्ट के अंदर आते हैं। और 10 या और 20 जो मैंने बताया है वो अलग-अलग राज्य में अलग-अलग नियम है और इसके लिए एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों को अंशदान देना होता है, यानी कि कंट्रीब्यूशन देना पड़ता है, जो कि समय-समय पे बदलता रहता है। ऐसे पहले कुछ और था, लेकिन अभी जो आपका इसका अंशदान है कर्मचारी का 0.75% है और एम्प्लॉयर का 3.25% है। और इससे क्या होता है, जहाँ भी आप काम करते हैं तो एक तो जो एम्प्लॉयर होता है उसके लिए फ़ायदेमंद है। फ़ायदेमंद इसलिए है कि कोई बीमारी होता है या कोई लीव वगैरह होता है या फिर कोई एक्सीडेंट हो जाता है, तो ऐसे समय में ESI की जिम्मेवारी बनती है और एम्प्लॉयर उस जिम्मेवारी से मुक्त हो जाता है। उसके साथ ही कर्मचारी को ये फ़ायदा है कि पूरे परिवार को केवल फ्री चिकित्सा ही नहीं बल्कि अलग-अलग बेनिफिट है, मैटरनिटी बेनिफिट, कोई दुर्घटना हो जाता है उसके लिए आपके फैमिली को पेंशन और भी बहुत सारे बेनिफिट है जिसके बारे में हमने पहले बता रखा है। अगर आपने नहीं देखा है तो यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। उसके साथ ही नीचे मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूंगा। आज उसी के बारे में एक लेटेस्ट अपडेट देने जा रहा हूँ कि केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा प्राइवेट अस्पतालों के अंदर ESI कार्डधारी अब जा कर के इलाज करा सकते हैं और उसके लिए उनको कोई पैसे का भुगतान नहीं करना पड़ेगा। लेकिन ये वैसे क्षेत्रों पे एप्लीकेबल होगा जहां पे 10 किलोमीटर तक कोई ESI का औषधालय या अस्पताल नहीं है।
और वैसे जगह पे पूरे भारत के अंदर जो भी ESI का नामित अस्पताल है, निजी अस्पताल, वहाँ जा कर के आप मुफ्त इलाज करा सकते हैं। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा वो मैं आपको बता दूँ। अभी तक क्या होता था, किसी ईएसआई मेंबर को किसी प्राइवेट अस्पताल में रेफ़र के बाद ही इलाज करा सकते थे, लेकिन अब आपको रेफ़र कराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अब आपके एरिया में 10 किलोमीटर के अंदर कोई ईएसआई अस्पताल नहीं है, औषधालय नहीं है, तो आप सीधे क्या करेंगे, जो नामित अस्पताल है ESI का, यानी कि प्राइवेट अस्पताल जिसको उन्होंने नॉमिनेट कर रखा है, अब मैं उसके बारे में भी बताऊँगा बाद में, तो वहाँ पे आप डायरेक्ट जाएंगे अपने ESI Card को लेकर के। ई पहचान पत्र, स्वास्थ्य पासबुक के साथ आधार कार्ड, सरकार द्वारा जारी पहचान पत्र दिखाना होगा, जिसको दिखाने के बाद वहाँ जाकर के आप डॉक्टर से दिखा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, अगर आपको वहाँ के डॉक्टर कोई भी दवाई लिखते हैं तो आपको अपने पैसे से ख़रीदना होगा, उसका बिल आप ज़रूर लेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे, क्योंकि उसका बिल लेने के बाद आपका जो औषधालय है या फिर डिस्पेंसरी है या फिर ESI का रीजनल ऑफिस है, वहाँ जा कर के आप उसको क्लेम कर सकते हैं, जिसका पैसा आपको बाद में मिलेगा। अगर आप में से किसी व्यक्ति को उसी अस्पताल में भर्ती होने की आवश्यकता होगी, यानी कि कोई गंभीर बीमारी है या फिर किसी अर्जेंसी में आप वहाँ जा जाते हैं दिखाने के लिए और भर्ती होने की आवश्यकता होगी, तो आपको कुछ नहीं करना है, बल्कि उसी अस्पताल प्रबंधन को आपके ESI के जो ऑथराइज व्यक्ति हैं या फिर ऑफिसर हैं उनसे क्या करना होगा, 24 घंटे के अंदर अप्रूवल लेना होगा और आप वहाँ अपना इलाज करा सकेंगे। कंडीशन वही होगा। और इसके लिए जो नोटिफिकेशन है मैं अपने ब्लॉग WWW.workervoice.in पे जाकर अपलोड कर दूंगा। इसके साथ ही आप अलग-अलग स्टेट के हैं, आपके अलग-अलग स्टेट में कौन सा प्राइवेट अस्पताल है जो कि ESI से कनेक्टेड है, इसके लिए हमने अपने ब्लॉग पे उसका लिंक देने की कोशिश की है और हर स्टेट का नाम लिखा है। आप कमेंट्स करके बताएंगे तो जो जो स्टेट यहाँ पे हमने लिखा है उसको हम ऐड करके और जो आपका लिंक है उसको अवेलेबल कराने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही आपका कोई सवाल है तो कमेंट्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करेंगे और अधिक से अधिक शेयर करेंगे ताकि अधिक से अधिक साथियों तक ये जानकारी पहुँच पाए। इसके साथ ही विदा लेता हूँ, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।